हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूरिया साइकिल की। तो ये यूरिया साइकिल ये लीवर में होती है और यूरिया साइकिल इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि बॉडी में हमारा जो टॉक्सिक मटेरियल होता है जिसको हम अमोनिया बोलते हैं, ये अमोनिया हमारी बॉडी से रिमूव होता है इसी यूरिया साइकिल के ज़रिए। तो इसी वजह से यूरिया साइकिल बहुत ज़रूरी है और यूरिया साइकिल में अगर परेशानी हो रही हो रही है तो अमोनिया टॉक्सिसिटी देखने को मिलती है, जिसकी वजह से बहुत सारी न्यूरोलॉजिकल डिफिशिएंट और प्रॉब्लम हमको देखने को मिलती है। ये सब हम यहाँ पे बात करेंगे हाइपर अमोनीमिया में, ठीक है। तो अभी हम बात करते हैं, देखिए क्या बताया गया यहाँ पे। तो amino acid catabolism generate common metabolites. तो ये बताया गया कि अमाइनो एसिड के केटाबॉलिज्म से कॉमन मेटाबोलाइट्स जनरेट होते हैं और कॉमन मेटाबोलाइट्स क्या है? पायरुवेट है और एसिटाइल को ए है। तो ये पायरुवेट और एसिटाइल को ए ये दोनों देखिए एनर्जी प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं। तो यही बताया गया कि पायरुवेट और acetyl Co A which serve as metabolic fuels. तो ये दोनों मेटाबॉलिक फ्यूल की तरह सर्व करते हैं। ये एसिटाइल को ए ये चला जाता है हमारा टीसीए साइकिल में भी, और लेकिन फास्टिंग की कंडीशन में ये ज़्यादा कीटोजेनेसिस में चला जाता है, ठीक है, कीटोन बॉडीज के फॉर्मेशन में। और ये पायरुवेट हमारा फास्टिंग की कंडीशन में ग्लूकोनियोजेनेसिस के पाथवे में चला जाता है, और ये पायरुवेट जो है ये भी टीसीए में जाता है, ठीक है। अगर फेड स्टेट है तो ये सब टीसीए में चले जाएंगे, और फास्टिंग स्टेट में ही अमाइनो एसिड का ब्रेकडाउन होता है। इस वजह से पता चला जब ये इनका ब्रेकडाउन होगा तो इस सूरत में ये दोनों जो है ये चला जाएगा कीटोन बॉडीज़ के फॉर्मेशन में, और ये चला जाता है ग्लूकोनियोजेनेसिस में। और उसके बाद फिर बताया गया excess nitrogen is converted to urea and excreted by the kidney. तो ये बताया जा रहा है कि नाइट्रोजन का जो एक्सेस होता है, क्योंकि अमाइनो एसिड में नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है, हमने देखा था कि इसमें एक साइड में एन एच टू होता है, ठीक है, ये नाइट्रोजन। तो यही बताया जा रहा है कि excess nitrogen is converted to urea. तो अगर नाइट्रोजन एक्सेस में हो रहा है तो यूरिया में कन्वर्ट हो जाता है और फिर वो किडनी के थ्रू एक्सक्रीट हो जाता है, ठीक है। ये देखिए ये यूरिया हमारा है, यूरिया में देखिए ये हमारा एन एच टू है, और ये देखिए ये आया अमोनिया से, और ये एन एच टू जो है ये एस्पार्टेट से आया है। तो देखिए ये हमारी यूरिया साइकिल है, और इसी यूरिया साइकिल के जरिए जो हमारा टॉक्सिक मटेरियल एन एच थ्री है, अमोनिया जिसको हम बोलते हैं, ये बॉडी से रिमूव हो जाता है यूरिया की फॉर्म में, ठीक है। तो यूरिया का ये मॉलिक्यूल है, इसमें देखिए ये जो एन एच टू है ये हमारा आया अमोनिया से, यहाँ से, और ये देखिए ये जो है ये इस कार्बन डाइऑक्साइड से आया है, और ये देखिए एन एच टू जो ये वाला दूसरा वाला है ये एस्पार्टेट से आया। देखिए यहाँ पे एस्पार्टेट आया तो एस्पार्टेट से ये आया, ठीक है, ये हो गया। तो अब हम साइकिल की बात कर लेते हैं। तो देखिए ये हमारा कार्बन डाइऑक्साइड वाटर से जो है ये कंबाइन करता है और ये रिएक्शन होती है, इसके थ्रू देखिए हमारे पास बाइकार्बोनेट बनता है और एच प्लस बनता है। तो हमको यहाँ एच प्लस से मतलब नहीं है, इस वजह से बाइकार्बोनेट को यहाँ पे दिखाया गया। और ये देखिए माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ये साइकिल हो रही है। और इसमें एक चीज़ और हमको याद रखना है कि देखिए यूरिया साइकिल जो होती है ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी होती है और साइटोसोल में भी होती है, ठीक है। तो कुछ साइकिल्स ऐसी हैं जिसको हम देख लेते हैं। देखिए haeme synthesis, urea cycle, gluconeogenesis और पायरिमिडीन सिंथेसिस, ये साइटोसोल में भी होती हैं और माइटोकॉन्ड्रिया में भी होती हैं, ठीक है, ये याद रखना है। ये हो गया। अब देखिए ये बाइकार्बोनेट आयन ये एन एच थ्री से कंबाइन हुआ in the presence of carbamyl phosphate synthetase one, ठीक है, जिसको हम सी पी एस वन भी बोलते हैं। तो इससे इसकी प्रेजेंस में ये दोनों कंबाइन हुए और यहाँ पे देखिए दो एटीपी यूज हुई, दो एटीपी यूज हुई और दो एटीपी एडीपी में कन्वर्ट हुई और उसके बाद यहाँ पे देखिए क्या बना, कार्बामाइल फॉस्फेट बना। अब ये देखिए ये जो हमारा सी पी एस वन है ये एन एसिटाइल ग्लूटामेट से एलोस्टेरिकली एक्टिवेट होता है, ठीक है। तो पता चला कि ये एन ए जी जिसको हम बोलते हैं एन एसिटाइल ग्लूटामेट, ये एलोस्टेरिक एक्टिवेटर है इस कार्बामाइल फॉस्फेट सिंथेटेज का। और इस पर हम इतना जोर क्यों दे रहे हैं, क्योंकि ये रेट लिमिटिंग एंजाइम है यहाँ का, ठीक है, ये हो गया। और उसके बाद फिर देखिए ये कार्बामाइल फॉस्फेट अब देखिए यहाँ पे आया, यहाँ से देखिए ऑर्निथीन, ये ऑर्निथीन ये साइटोप्लाज्म में ऑर्निथीन बना और फिर यहाँ से स्पेशल प्रोटीन चैनल के थ्रू ये अंदर आ गया माइटोकॉन्ड्रिया में, और माइटोकॉन्ड्रिया में आया, फिर उसके बाद ये कार्बामाइल फॉस्फेट से कंबाइन हुआ in the presence of ornithine transcarbamylase. तो ये दोनों जब मैच हुए तो यहाँ पे बना हमारा सिट्रुलिन। तो सिट्रुलिन देखिए माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर बना। अब ये सिट्रुलिन माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर से फिर बाहर चला गया माइटोकॉन्ड्रिया के बाहर साइटोसोल में, और जब ये साइटोसोल में आया फिर यहाँ पे देखिए ये एस्पार्टेट है, ये एस्पार्टेट किसका पार्ट है, टीसीए साइकिल का। तो टीसीए साइकिल में एस्पार्टेट बनता है, यानी माइटोकॉन्ड्रिया में बनेगा क्योंकि ये टीसीए माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। फिर यहाँ से एस्पार्टेट ये बाहर आ जाएगा और ये एस्पार्टेट यहाँ आया और यहाँ आने के बाद ये सिट्रुलिन से बाइंड करेगा क्योंकि सिट्रुलिन भी अब साइटोप्लाज्म में आ गया है, और in the presence of argininosuccinate synthase, तो आर्जिनोसक्सीनेट सिंथेज की प्रेजेंस में ये सिट्रुलिन एस्पार्टेट से कंबाइन होगा और यहाँ पे एक ईटीपी यूज होगी। लेकिन ये देखिए ये एटीपी यूज हुई, ये एडीपी में कन्वर्ट नहीं हुई, एएमपी में कन्वर्ट हुई, यानी यहाँ पे दो फॉस्फेट यूज हुए। मीन्स यहाँ पे समझिए कि ऑलमोस्ट दो एटीपी यूज हुई। क्यों? क्योंकि एटीपी एडीपी में नहीं कन्वर्ट होकर एएमपी में कन्वर्ट हुई, तो दो फॉस्फेट यूज हुए। वही यहाँ पे बताया गया, देखिए दो इनऑर्गेनिक फॉस्फेट हमको यहाँ पे मिले। अब ये देखिए जब दोनों मिल गए in the presence of arginosuccinate synthase, तो यहाँ पे बना आर्जिनिनोसक्सीनेट। अब ये आर्जिनिनोसक्सीनेट आर्जिनिनोसक्सीनेट लाइएज वर्क करेगा, जिसकी वजह से इसको आर्जिनिनोसक्सीनेट को कन्वर्ट कर देगा फ्यूमरेट में, और ये देखिए फ्यूमरेट फिर यहाँ चला जाएगा ये टीसीए में, ठीक है, फ्यूमरेट यहाँ टीसीए में चला गया और ये आर्जिनिन में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आर्जिनोसक्सीनेट देखिए यहाँ पे दो उसमें कन्वर्ट हुआ, फ्यूमरेट, ये फ्यूमरेट टीसीए में चला गया और ये आर्जिनिन यहाँ आया। अब देखिए ये आर्जिनिन यहाँ पे देखिए आर्जिनेज वर्क करेगा, और जब आर्जिनेज वर्क करेगा तो वाटर के मॉलिक्यूल को इसमें ऐड करेगा, और जब वाटर के मॉलिक्यूल को ऐड करेगा तो देखिए यहाँ पे यूरिया का फॉर्मेशन हो जाएगा, और ये यूरिया इधर चला गया और ये आर्जिनिन खुद कन्वर्ट हो जाता है ऑर्निथीन में। अब ये ऑर्निथीन साइटोप्लाज्म में है और साइटोप्लाज्म में से फिर ये चला जाएगा हमारा माइटोकॉन्ड्रिया में, और यहाँ पे जो प्रोटीन चैनल होता है उसको हम बोलते हैं ऑर्निथीन परमिएज, ठीक है। ऑर्निथीन परमिएज के थ्रू ये ऑर्निथीन हमारा माइटोकॉन्ड्रिया में चला जाएगा और फिर ये साइकिल इस तरह चलती रहेगी। इधर से फिर कार्बामाइल फास्फेट आएगा और ये साइकिल चलेगी। तो urea cycle हो गई, और यहाँ पे देखिए यूरिया का प्रोडक्शन हुआ और ये यूरिया किडनी के थ्रू जो है ये बॉडी से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये रिएक्शन हमारे लीवर के अंदर हुई, फिर यहाँ से यूरिया किडनी में जाएगा और किडनी के थ्रू ये बाहर निकल जाएगा। तो देखिए यूरिया में ये एन एच टू होता है जो कि अमोनिया से बनता है, तो पता चला कि बॉडी का टॉक्सिक मटेरियल जो अमोनिया है बॉडी उसको रिमूव कर देती है in the form of urea.
तो ये हो गया हमारी बॉडी का यूरिया साइकिल। अब यूरिया साइकिल में बहुत सारे एंजाइम की डिफिशियंसी होती है, उससे डिसीज होती है, आगे हम बात करेंगे, उसमें हम इससे कोरिलेट कर लेंगे।